आज की वीडियो में आपको बताऊंगी चार प्लेट वाला ब्लाउज कैसे स्टिच करें।
सब्सक्राइब कीजिए stitching class channel, bell icon दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
देखिए पिछले वीडियो में मैंने इसकी कटिंग के बारे में बताया था और ये ब्लाउज मैंने कुर्ती में से बनाया है, तो आप पिछला वीडियो मेरा ज़रूर देखें, जिससे क्या है आपके पास जो कुर्ती पड़ी है आप उसको नया लुक दे सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर बनने वाला ब्लाउज है, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें, पिछला वीडियो भी देखें और ये वीडियो पूरा देखें, क्योंकि डिज़ाइन बहुत ही सुंदर बनने वाली है, इसका बहुत ही अच्छा लुक आने वाला है ब्लाउज का। तो देखिए ये मैंने ब्लाउज कट किया था, तो ये फ्रंट पार्ट है, ये देखिए ये डिजाइनर फ्रंट पार्ट है, इसका ये अस्तर है और देखिए इसका ये बैक साइड का पार्ट है, ये अस्तर है और ये ब्लाउज है और इसकी ओपनिंग बैक साइड में। और देखिए इसकी जो स्लीव है ये डिजाइन हमारी स्लीव में आएगी। तो अभी आपको बताती हूँ कैसे हम इसको स्टिच करें। ये बैक पार्ट का लाइनिंग है, तो देखिए अस्तर को मैंने नीचे रख लिया है और देखिए जो ये ब्लाउज है इसके ऊपर मैंने इसको उल्टा रख लिया है। कढ़ाई वाला ब्लाउज है, तो आप देख रहे हैं इस तरह के ये धागे भी निकले हुए हैं इसमें से, तो इसी इस ब्लाउज में अस्तर डालना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए नीचे अस्तर रख लिया, ऊपर उल्टा ब्लाउज रख लिया और हमने भी कैनवास भी कट किया था इसका नेक की फिनिशिंग के लिए। तो देखिए जो कैनवास है इसको हमने इस तरह से सेट कर दिया है। अभी हम शोल्डर से लेके इसको राइट साइड में नीचे तक स्टिच कर देंगे और लेफ्ट साइड में खाली नेक तक स्टिच करेंगे, क्योंकि वो इधर हुक पट्टी आएगी उसके लिए। तो इसको जब स्टिच हो जाएगा इसको पलट के चारों तरफ से इसको फिनिशिंग दे देंगे सिलाई डाल के। अभी आगे के बारे में बताते हैं। ये आगे का पार्ट है, ये भी देखिए इस तरह से डिजाइनर है और ये इसका अस्तर है। तो सबसे पहले हम इसको इस तरह से, जो हमारी ये प्लेट है इसको आप इस तरह से सीधे ही रखें, क्योंकि प्लेट हमारी अंदर की तरफ तो आ जाएंगी जब हम इसको पलटेंगे। तो प्लेट पार को सीधा रखें और इसके ऊपर हम अस्तर है जो इसको यहाँ पर इस तरह से सेट कर लेते हैं। तो देखिए ये इस तरह से उल्टा करने के बाद इसका भी हमने कैनवास कट किया है। तो देखिए ये हमारा कैनवास है और यहाँ पे हम नेक से यहाँ तक कट वाला नेक है, यहाँ से पूरा हम नेक को स्टिच कर लेंगे। इसको पलट के इसकी भी फिनिशिंग दे लेंगे और उसके बाद जो ये प्लेट है इन प्लेटों को डाल के इसकी तैयारी करेंगे नीचे के पार्ट को, और बाद में नीचे इसकी फिनिशिंग दे देंगे एक्स्ट्रा पट्टी लगा के। और इसी तरह से स्लीव है, ये भी यहाँ पे जॉइंट आने वाला है। तो जॉइंट के लिए हमने जो पीस कट किए हैं सबसे पहले देखिए इस पीस को इस तरह से जॉइंट कर लेंगे और जो इसका अस्तर है इसी तरह से अस्तर की भी फिनिशिंग दे देंगे, जैसे आगे पीछे की नेक का दे रहा है।
ये जैसे मैंने बताया था मैंने स्टिच कर लिया, नीचे अस्तर रखा है, ब्लाउज को उल्टा रखा है और जो कैनवास कट किया था देखिए यहाँ तक मैंने स्टिच कर दिया है। और अभी हम इसको पलट देते हैं, स्टिच कर लेते हैं अस्तर के साथ में।
तो देखिए जैसे मैंने बताया था पूरा मैंने इसको स्टिच कर लिया है लाइनिंग के साथ में। अभी हम इसमें प्लेट डालते हैं। तो देखिए उल्टा कर लेते हैं। तो देखिए जो हमारी ये प्लेट की मार्किंग है, पहले हम यहाँ मुड्डे से लेके यहाँ तक एक स्टिच डाल लेते हैं, इससे क्या है दोनों पीस हमारे सेट हो जाएंगे। ये मैंने सेट करने के लिए स्टिच डाला था। जब हमारी प्लेट पड़ जाएंगी तो इस सिलाई को हम निकाल देंगे। तो देखिए सबसे पहले ये नीचे वाली प्लेट डालते हैं। तो जो हमारी ये मार्किंग है यहाँ से इस तरह से पकड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक फाइव इंच लंबी जो मैंने मार्किंग की है वहाँ तक स्टिच कर लेते हैं। स्टिच मैंने डाल दी है और जैसे हमारी ये मार्किंग है इन सब पे प्लेट डालते हैं और इसी तरह हम इस साइड में भी डाल देंगे। जो ये प्लेट आएगी ये दोनों तरफ आएगी, दोनों साइडों में ये प्लेटें डाल दी हैं और हम सीधा करते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारा ये कप साइज़ बन गया है और जो ये सिलाई डाली थी इसको हम निकाल देंगे। अभी हम नीचे कमर में फिनिशिंग दे देते हैं। ये जो टुकड़े बचे थे उसमें से ये पट्टियाँ कट कर ली हैं वन पॉइंट फाइव इंच चौड़ी और देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करके अभी हम इसमें स्टिच कर देते हैं। तो देखिए मैंने स्टिच डाल दी है और देखिए एक किनारे पे स्टिच डाल देंगे और बाद में हम इस तरह से इसको फोल्ड कर देंगे और नीचे बाद में तुरपाई कर देंगे। तो देखिए मैंने इसको स्टिच कर दिया है, जैसे मैंने बताया यहाँ पे तुरपाई कर लूँगी। ये पार्ट हमारा तैयार हो चुका है, साइड में रख देते हैं। देखिए जैसे मैंने बताया था बैक साइड ये भी नीचे अस्तर रखा है, इसके ऊपर ब्लाउज पीस रखा था और देखिए कैनवास से हमने यहाँ तक स्टिच कर दिया है और अभी इसको पलट के किनारे पे सिलाई डाल देते हैं। तो देखिए मैंने इसको स्टिच कर दिया है। अभी हम यहाँ पे प्लेट डालते हैं। तो देखिए प्लेट भी डाल दी है। अभी जैसे ये लेफ्ट साइड का है तो यहाँ पे कांच पट्टी आएगी, तो इसके लिए मैंने ये थ्री इंच चौड़ी पट्टी कट कर ली है, स्ट्रेट है और ऊपर नेक की फिनिशिंग हो चुकी है, इसीलिए यहाँ पर फोल्ड करके स्टिच डाल देते हैं। इस तरह से फोल्ड कर लेंगे जो ऊपर हमने फोल्ड किया था और यहाँ पे एक स्ट्रेट स्टिचिंग डालते हैं और कमर में उसी तरह फिनिशिंग दे देंगे जैसे हमने फ्रंट में दी थी। तो देखिए ये पीस भी मैंने तैयार कर लिया है और देखिए फ्रंट भी तैयार हो चुका है। अभी हम शोल्डर से जॉइंट करते हैं। तो देखिए इस तरह से आगे के पार्ट को सीधा रखा है और जो पीछे के पार्ट है उनको उल्टा रख के यहाँ पे इस तरह से स्टिच कर देते हैं शोल्डर पे। तो देखिए मैंने शोल्डर पे डबल स्टिच डाल दी है, एक ऊपर भी डाल दिए, दोनों साइड के तैयार हो चुके हैं। तो देखिए ये हमारे यहाँ पे शोल्डर से दोनों पीस तैयार हो चुके हैं। अभी हम स्लिप तैयार करते हैं। तो देखिए जो स्लिप में कपड़ा कम था तो हमने यहाँ पे देखिए जॉइंट कर लिया है दोनों साइडों में। और देखिए ये इसका अस्तर है। अभी हम यहाँ पे इसको सेट करते हैं अस्तर के साथ। तो देखिए इस स्लिप को हम इस तरह से रख लेंगे। हमने इसमें अस्तर में कपड़ा थोड़ा ज़्यादा ले लिया था क्योंकि ऊपर की फिनिशिंग तो है, बॉर्डर लगा हुआ है। और यहाँ पे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे हाफ इंच। फोल्ड करने के बाद किनारे पे सिलाई डाल के इसको सेट कर देते हैं। तो देखिए इसी तरह मैंने दोनों स्लिप तैयार कर ली हैं। तो देखिए जो एक्स्ट्रा कटिंग देनी है उसके लिए आप दोनों स्लिप को अंदर की तरफ उल्टा रख लें, जैसे कि मैंने रख लिया है, दोनों साइड में उल्टा है और इस ऊपर नीचे सीधा आएगा। और हाफ इंच की एक्स्ट्रा कटिंग दे देते हैं। तो सबसे पहले शोल्डर पे इस तरह से इसको सेंटर पार्ट देते हैं एक। इससे क्या होगा, सेंटर में आ जाएगा अपना जो सिलाई का पॉइंट है, देखिए यहाँ पे। और अभी इसको खोल के आधा इंच की इस तरह से एक्स्ट्रा कटिंग कर देते हैं आगे के पार्ट में। तो देखिए ये इस तरह से स्टिच कर दिए। तो देखिए जो ज़्यादा कटिंग है ये ये हमारा राइट साइड में आएगा। तो इसी तरह आप देख लें जब भी स्लीव लगाएं जो एक्स्ट्रा कटिंग है वो आगे के पार्ट में आनी चाहिए, देखिए इस तरह से। और जो कम कट किया है हमने वो बैक साइड। अभी हम इसको अटैच करते हैं। तो देखिए सिलाई का जो सेंटर पॉइंट है इसको देख लें और देखिए ये जो मार्किंग की है इसको देख लें। यहाँ पे कट भी दे सकते हैं और यहाँ पे इस तरह से शोल्डर पे मार्किंग कर लें पहले, या फिर इस तरह से आप सेट भी कर सकते हैं स्टिच करने से पहले। तो देखिए ये हमारी एकदम बराबर है। अगर आपकी स्लीव कम ज़्यादा होती है, अगर कम है तो पीस यहाँ पे जॉइंट कर लें, अगर ज़्यादा है तो उसको कट कर दें। और अभी हम इसको स्टिच करते हैं। तो देखिए दोनों साइड की स्लीव मैंने अटैच कर दी है। देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है। अभी हम इसको उल्टा कर लेते हैं। तो देखिए अभी इसकी फिटिंग करेंगे। तो देखिए हमने जो दो इंच मार्जिन लिया था, दो इंच हम छोड़ देते हैं, क्योंकि जितना आपने मार्जिन लिया है उतना यहाँ पर छोड़ दें। सेम दो इंच नीचे छोड़ देते हैं। और इस पर सिलाई डालने के बाद फिर से आप एक बार मेजरमेंट कर सकते हैं अगर कम ज़्यादा कुछ है तो।
यहाँ पे स्लीव का भी मेजरमेंट लेते हैं क्योंकि ये हमारी शॉर्ट स्लीव है तो इसके लिए हम लूज ही रखेंगे। तो यहाँ पे मैं सिक्स पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ। अगर आप सिंगल में देखेंगे थर्टीन इंच हो जाएगा। तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव इंच से हम स्टिचिंग डाल दें।
तो देखिए मैंने इसकी साइड फिटिंग कर दी है दोनों साइडों से। तो आप देख रहे हैं कि जो फ्रंट में यहाँ पे हमने कट दिया था, यहाँ पे एक मोती लगा दिया है। देखिए नेक कितना सुंदर लग रहा है और आप देख रहे हैं इसकी फिटिंग कितनी अच्छे से आ रही है। और देखिए जो स्लीव है इसकी, ये भी हमने लूज रखी है। देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है इस ब्लाउज। तो देखिए जो बैक साइड में यहाँ पे जो हमारी ओपनिंग थी तो यहाँ पे मैंने हुक्स लगा दिए हैं। एक बटन मैंने यहाँ पे लगा दिया है क्योंकि यहाँ पे हमने लुक लगाया था, यहाँ पे बटन लगा दिया है। और आप देख रहे हैं बैक साइड का नेक भी कितना सुंदर लग रहा है और ये कितना सुंदर हमारा ब्लाउज बन गया है। तो आप इस आसान तरीके से कुर्ती में से ब्लाउज बना सकते हैं।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.